दूसरी एग्जांपल है हमारे पास 5.2 CycloidMotion है, और केस ये है कि आपके पास जब दो फील्ड हैं वो एग्जैक्टली परपेंडिकुलर, आपने पहले आपके पास सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड थी, इस केस में हमने अप्लाई की है जो मैग्नेटिक फील्ड है in the direction of X और इलेक्ट्रिक फील्ड है in the direction of Z। तो आप ये करते हो यहाँ इस ओरिजिन पे यहाँ पे रखा आपने चार्ज और उसको सिर्फ रेस्ट पे छोड़ दिया आपने, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, आपने रेस्ट पे इसको रख दिया। तो आपको पता है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो वर्क डन करती है, तो अगर वो पॉजिटिव चार्ज है वो in the direction of electric field move करना शुरू कर देगी, और जैसे ही वो मूव करेगा, जैसे ही वो मूव करेगा उसके ऊपर मैग्नेटिक फील्ड भी अप्लाई होना शुरू हो जाएगी, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से भी फोर्स अप्लाई होना शुरू हो जाएगी कि मैग्नेटिक फील्ड फील्ड तो ऑलरेडी प्रेजेंट है, लेकिन वो रेस्ट चार्ज पे अप्लाई नहीं होती, रेस्ट चार्ज पे वो नहीं एक्ट करेगी। अगर चार्ज आपके पास रेस्ट में है तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से कोई आपके पास उसके ऊपर फोर्स नहीं लगेगी। हाँ, लेकिन इलेक्ट्रिक फोर्स तो होगी। तो आपने यहाँ पे रेस्ट में चार्ज रखा चार्ज, इलेक्ट्रिक फील्ड ने उसको थोड़ा मूव किया, जैसे ही उसमें वेलोसिटी आई, जैसे ही उसमें मोशन आई, मैग्नेटिक फील्ड ने भी उसको एक्ट करना शुरू कर दिया। ठीक है, तो आप राइट हैंड रूल से आप देखो कि ये पहले जो चार्ज है मूव करेगा ऊपर की तरफ, ठीक है, ऊपर की तरफ मूव करेगा चार्ज, और आप ये वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी आपके पास वी, और अब आप अप्लाई करें राइट हैंड रूल तो आपके जो फिंगर्स हैं वो टूवर्ड्स हैं जी, जी की डायरेक्शन मूव किया, और इसे कर्ल करें एक्स की डायरेक्शन में, तो आप देखेंगे जो आपके पास फोर्स अप्लाई होगी ना, थंब शो करेगा, वो थ, वो दिखाएगा कि वाई की डायरेक्शन है, तो वाई के डायरेक्शन में इस पे फोर्स अप्लाई होना शुरू कर देगी जैसे ये जी की डायरेक्शन मूव करता है। तो जी की डायरेक्शन में जो मूवमेंट है वो कॉज है इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, और जो वाई की डायरेक्शन में मूवमेंट जा रहा है ये आपके पास उसकी वजह से था मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। तो जैसे ही इसकी स्पीड, ये स्पीड अप होना शुरू होगा, जैसे ही इसकी वो स्पीड बढ़ना शुरू होगी, मैग्नेटिक फील्ड की वो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से फोर्स भी बढ़ना शुरू हो जाएगी, जबकि हम देख चुके हैं, देखें magnetic force is equal to है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू we है, ठीक है, क्यू वी क्रॉस बी। तो जिस जैसे ही वेलोसिटी बढ़ती जाएगी मैग्नेटिक फोर्स भी उस पर तेज अप्लाई होती जाएगी, तो जैसे ही वेलोसिटी बढ़ाएगा तो मैग्नेटिक फोर्स को ज्यादा एक्ट करेगी और धकेलेगी, इस तरफ धकेलेगी, ठीक है। तो वो एक, एक पॉइंट आएगा कि आपके पास वो मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड को ओवरकम कर लेगी, मैग्नेटिक फोर्स वो इसको इस तरफ ले आएगी आपके पास, और ये आप देखो कि ये इस तरह से मोशन ये शो करेगा यहाँ से। तो ये जो क्वालिटेटिव एनालिसिस है, ये भी तो क्वालिटेटिव है, हमने इसको क्वांटिटेटिव सॉल्व नहीं किया, तो अब स्टार्ट करते हैं क्वांटिटेटिवली। तो क्वांटिटेटिव हमारे पास ये है कि आपके पास एक्स की डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है, ठीक है, मैग्नेटिक फोर्स तो दो ही हैं, एक जी की डायरेक्शन में और एक हमारे पास है आ, जो वाई की डायरेक्शन में। और तो ट्रेजेक्ट्री है हमारे पास, क्वालिटेटिव एनालिसिस हमें बताता है कि वो मोशन है, पोजीशन ऑफ पार्टिकल है। अगर आपने ट्रेजेक्ट्री बतानी हो तो जीरो वो एक्स जीरो पे है और बाकी जो उसकी डिपेंडेंस है वाई पे और जी पे है, ठीक है। ये देखें जी की तरफ मोशन और वाई की तरफ मोशन।
तो पहले बात कर लेते हैं मैग्नेटिक फोर्स की। तो वी क्रॉस बी है। वी क्रॉस बी कैसे है हमारे पास, ये देखिए हमारे पास वी क्रॉस बी हमारे पास ये है। वी क्या होगा, क्योंकि वेलोसिटी है पार्टिकल की, वो डिपेंड कर रही है दो चीज़ों पे, एक हमारे पास है वाई कोऑर्डिनेट और जेड कोऑर्डिनेट, और कोई भी मोशन उसकी एक्स डायरेक्शन में नहीं है। तो आपके पास जो वेलोसिटी होगी वो उसका कंपोनेंट जी की डायरेक्शन, एक्स की डायरेक्शन में जीरो है, और उसका एक कंपोनेंट है जी की डायरेक्शन, वाई की डायरेक्शन में, और दूसरा कंपोनेंट जेड की डायरेक्शन में। ये जो डॉट शो कर रहे हैं ना इसमें कोऑर्डिनेट का, ये असल में इसका टाइम डेरिवेटिव है, ठीक है। तो ये डी वाई का टाइम, वाई का टाइम डेरिवेटिव लोगे तो आपके पास वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट आ जाएगा, जेड का टाइम डेरिवेटिव लोगे तो आपके पास आ जाएगा वेलोसिटी का जी कंपोनेंट। मैग्नेटिक फील्ड का हमें पता है वो अलोंग एक्स एक्सिस है। तो अब यहाँ पे आप क्रॉस प्रोडक्ट अप्लाई करो, क्रॉस प्रोडक्ट पे आपको दो चीज़ें मिल गई, एक कंपोनेंट मिला अलोंग वाई और दूसरा कंपोनेंट मिला अलोंग जी, ठीक। तो ना सिर्फ आप देख रहे हो यहाँ पे कि मैग्नेटिक फील्ड कॉज कर रही है, आ, सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड जो है वो कॉज कर रही है, आ, जो वाई की डायरेक्शन मोशन कॉज कर रही है, बल्कि जी की डायरेक्शन में भी वो उसको मूव कर रहा है, ठीक है। तो सॉर्ट ऑफ ये सर्कल में उसको क्या मूव कराना चाह रही है, ठीक है, लेकिन वो सर्कल कंप्लीट नहीं होता क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से। तो ये देखें आपके पास मैग्नेटिक फील्ड की वजह से वाई डायरेक्शन में भी मोशन है और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से आपके पास जी डायरेक्शन में भी मोशन है। अब आप टोटल फोर्सेस देखें इसके ऊपर क्या अप्लाई हो रही हैं, वो दो हैं, एक है इलेक्ट्रिक फोर्स और दूसरी हमारे पास है मैग्नेटिक फोर्स, एक इलेक्ट्रिक फोर्स और दूसरी हमारे पास मैग्नेटिक फोर्स, लोरेंट्ज़ फोर्स है टोटल। तो electric field in the direction of Z ये आ गया, और मैग्नेटिक फील्ड मेरे पास ये है जो मैंने यहाँ से निकाली है। और न्यूटन सेकंड लॉ करता है sum of forces is equal to M A, तो ये sum of forces is equal to M A, दो ही टाइप की फोर्सेस हैं और इज इक्वल टू करेंगे हम एम ए। तो आप कंपोनेंट फॉर्म में लिख लें, तो ये, ये acceleration in the direction of Z and the acceleration in the direction of Y, तो ये डबल टाइम डेरिवेटिव है, ये भी डबल टाइम डेरिवेटिव है। कंपोनेंट वाइज कंपैरिजन, कंपैरिजन कर लें, जी जी के साथ, वाई वाई के साथ। तो कंपोनेंट वाइज आपके पास इक्वेशन है Q B Z derivative is equal to M Y double, double derivative और Q E minus Q B Y derivative is equal to M Z double derivative, ठीक है। तो ये आपके पास सॉर्ट ऑफ एक कपल्ड इक्वेशन है, और इसमें कन्वीनियंट के लिए कि इक्वेशन कुछ अच्छे से लगे और आपको सॉल्व करने में आसान हो, तो एक मैं टर्म इंक्लूड करता हूँ जिसे साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी कहते हैं, वो ये कि Q B divide by M में डिनोट करता हूँ। तो आप इस इक्वेशन को इन टर्म्स ऑफ ओमेगा लिख सकते हैं, एम इस तरफ ले जाए, Q B divide by M हो जाएगा, और इसी तरह इसमें भी आप वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दें, एम को यहाँ ले आके आप देखोगे कि आपके पास ये इक्वेशन बन गई, ठीक। तो पहली इक्वेशन हमारे पास ये है y double derivative is equal to omega Z dot, और ये वाली इक्वेशन है z double dot is equal to omega into E B minus E Y dot.
दो equation y z z y coupled equation है, इसका सोल्यूशन आप डिफरेंशियल इक्वेशन में सॉल्व कर चुके होगे, तो मैं यहाँ पे इसका जनरल सोल्यूशन लिख रहा हूँ। और आइडिया वैसे इसका ये है सोल्यूशन का कि आप एक का डबल डेरिवेटिव में और दूसरे में पुट कर दें, ठीक है, तो यहाँ से आपके पास सोल्यूशन आ जाएगा। तो जनरल सोल्यूशन है कुछ इस तरह से, y t is equal to c one cos omega t plus c t, c two sine omega t plus e over b t plus c three. और इसमें भी हमारे पास कांस्टेंट अपेयर हो रहे हैं, ये c one, c two, c three और सी फोर, ये हमारे पास कांस्टेंट हैं जो कि हम फाइंड आउट कर सकते हैं बाय यूजिंग इनिशियल कंडीशंस। तो इनिशियल कंडीशन हम यूज़ करते हैं और फाइंड आउट करना शुरू करते हैं इसके कांस्टेंट्स। तो पहले तो इनिशियल कंडीशन है हमारे पास पार्टिकल रेस्ट में था, तो उसका वो z के डायरेक्शन में जो वेलोसिटी होगी वो भी जीरो है और y के डायरेक्शन में भी वेलोसिटी जीरो है। इसको यूज़ करते हुए कि आप इन एक एक्सप्रेशंस में आप जीरो पुट करें, टाइम जीरो पुट करें, तो आपको वाज़ेह तौर पे नजर आ जाएंगे कॉन्स्टेंट्स। तो एट the origin आपके पास ये दूसरी कंडीशन है कि हमारे पास जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो क्या है, हमारे पास इनिशियल कोऑर्डिनेट्स वो जीरो हैं, टाइम जीरो पे कोऑर्डिनेट्स ये हैं और टाइम जीरो के वेलोसिटी ये है जो कि जीरो है। तो ये आपको अलाउ करेगा ये वाली कोई ये कंडीशन यूज करें, ये कंडीशन यूज करें। तो कंडीशन कैसे यूज करोगे आप, आप बेसिकली उसका लोगे डेरिवेटिव, इसका लो टाइम डेरिवेटिव, ये कॉस साइन ओमेगा टी बन जाएगा, ये कॉस ओमेगा टी बन जाएगा, ये ई और बी बन जाएगा, इस तरह ये। तो इसका टाइम डेरिवेटिव लोगे आप और आप जीरो पुट करोगे तो देखो एक वहाँ पे कुछ टर्म कैंसिल आउट जीरो हो जाएंगी, कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगी। नहीं कुछ टर्म आप देखोगे कि आपके पास आ, इसको जब आप पुट करोगे ना, आप करने के बाद जीरो, तो यहाँ से दो कांस्टेंट अपेयर हो जाएंगे, एक सी टू और दूसरा सी वन। तो सी टू भी निकल आया, सी वन भी आपके पास यहाँ से निकल आया। दूसरी कंडीशन ये है, ये कंडीशन है दूसरा सेट। तो आप उसी एक्सप्रेशन में जो पीछे मैंने दिखाया जनरल सोल्यूशन में पर्टिकुलरली ये पुट कर दोगे, y is equal time zero put कर दो, इक्वेट करो आपको इसको जीरो के, तो आप देखोगे c three is equal to zero है। सिमिलरली जेड जीरो पुट करो, इक्वेट करो जीरो के, तो सी फोर आपके पास यहाँ से आ जाएगा। तो सारे ये देखें कांस्टेंट अपेयर हो गए आपके पास, वो कांस्टेंट प्लग करने के बाद आपके पास ट्रेजेक्टरी आ गई y t is equal to E over omega b into omega t minus sine omega t, और z की ट्रेजेक्टरी आपके पास ये है। और ये देखिए आपके पास जो हमें वाज़ेह तौर पे वहाँ पे साइनसोइडल जो ट्रेजेक्टरी सॉर्ट ऑफ नजर आ रही थी, तो यहाँ पे साइन फंक्शन अपेयर हो रहे हैं, लेकिन साथ हमारे पास यहाँ पे एक टाइम डिपेंडेंट टर्म भी है जो विदाउट साइन है।
अब इसको मज़ीद इंटर इसको एक इंटरप्रिटेशन के लिए और देखने के लिए इसको कि वो जो हमने क्वालिटेटिव एनालिसिस किया था वो इसे कैसे मैच हो रहा है, तो मैं ये एक और सब्स्टिट्यूशन करता हूँ। तो सब्स्टिट्यूशन ये है कि ये जो हमारे पास सात फैक्टर है इसको मैंने ये ई और ओमेगा बी इसको मैंने पुट कर दिया आर के, ठीक है। तो इक्वेशन बन गई है y t is equal to r into omega t minus sine omega t और z into t, z of t is equal to r one minus cos omega t. तो आर मल्टीप्लाई कर दें आप इन दोनों के साथ, आर ओमेगा टी ले लें और यहाँ पे आर आ जाएगा और इन दोनों को उस तरफ ले जाएं, इस तरफ ले जाएं, मल्टीप्लाई करने के बाद आर इस तरफ ले जाएं तो ये माइनस में आ जाएंगे, यहाँ पे ये माइनस नजर आ रहा है और यहाँ पे दोनों के साथ माइनस रह जाएगा इधर। अब दोनों तरफ आप वो स्क्वायर ले लें तो इस तरफ एक्सप्रेशन था ये वाला, इसका स्क्वायर ये आ गया, इस तरफ एक्सप्रेशन था z minus are square आ गया, इधर माइनस माइनस से वो प्लस हो गए, तो यहाँ पे भी r square sine square omega t और यहाँ पे r square cos square omega t. अब आप इन दोनों को ऐड कर दो, ऐड करोगे दोनों को तो आपके पास वन आ जाएगा क्योंकि ये साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर बन जाएगा, sine square theta cos square theta is equal to one. तो आप जब ऐड करोगे इन दोनों को तो ये दोनों वन हो गए और ये आर स्क्वायर साथ अपेयर हो जाएगा, तो आपको वाज़ेह तौर पे यहाँ पे नजर आ रहा है कि ये इक्वेशन ऑफ सर्कल है, ठीक, जिसमें आपके पास जो z की डायरेक्शन है वो टाइम z आपके पास टाइम डिपेंडेंट नहीं है वो, लेकिन y की आपके पास टाइम डिपेंडेंट है, ठीक। तो जो ट्रैवलिंग हो रही है हमारे पास वो है अलोंग y, z की डायरेक्शन में हमारा ट्रैवल नहीं करा तो इस वजह से टाइम डिपेंडेंस आपके पास यहाँ पे ये नज़र आ रही है। और ये इक्वेशन वो आपके पास है सर्कल की, जिसका स्क्वायर यहाँ पे मैं लेना कुछ भूल गया हूँ, ये स्क्वायर आएगा तो सर्कल की है, तो आप देखेंगे z की डायरेक्शन में आपके पास सर्कल r है और जो ओमेगा का सर्कल है वो टाइम डिपेंडेंट, सॉरी y की डायरेक्शन में जो सर्कल है आपके पास वो टाइम डिपेंडेंट है और वो t पे डिपेंड करा है इसकी वजह से। तो ये ठीक है, किसी भी टाइम पे आपने सर्कल देखना हो y में कि उसका रेडियस क्या है, अगर y की डायरेक्शन में ड्रॉ किया जाए तो वो ये आपके पास टाइम पुट करना पड़ेगा, आपको यहाँ से पता चलेगा। और देखें पूरी इसकी जो इक्वल ट्रेजेक्टरी है वो आपके पास आर स्क्वायर है। और सेंटर हमारे पास इस सर्कल का form of circle with centre r omega t r, तो ये देखें इसका सर्कल चेंज होता जा रहा है in the direction of y, लेकिन आर की डायरेक्शन में इसका सर्कल जो आपके पास कांस्टेंट है। तो travel in the y direction, और अगर आ, आप यहाँ पे देखें तो ये आपके पास वेलोसिटी आ जाएगी, ओमेगा को आर से, आर को ओमेगा से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये बिल्कुल वही r omega v equal to r omega, तो ये आपके पास एक्सप्रेशन ये देखें यहाँ से है ये, तो ये हमारे पास एक वेलोसिटी है इसमें जो आपके पास इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड बैलेंस्ड है और आपको एक साइक्लो CycloidMotion देते हैं ये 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 तो आर हमारे पास है ये रेडियस,
ओके हो गया सर, ओके।
ठीक है। तो ये आर हमारे पास रेडियस है ये, ये इस डायरेक्शन का, ठीक।
Yes sir.
और दूसरा इस डायरेक्शन में अगर आपने देखना हो, अ, जो, अ, टोटल तो आर है, तो आपके पास वाई डायरेक्शन में ये टाइम डिपेंडेंस आ रही है, तो ट्रैवलिंग जा रही है इस तरफ से।
जी।
आर हमारे पास रेडियस है,
यस सर, सही समझ आ गई।
डिस्टेंस ये है, ये डिस्टेंस ये, ये आपके पास, ठीक है। तो सर्कल किसी भी वो आप टाइम पुट करोगे तो आपको बताया है कि यहाँ पे, अ, उसका सेंटर कहाँ पे है, सेंटर कहाँ पे है। तो जैसे टाइम पुट करोगे आपके पास सर्कल सेंटर आपको यहाँ पे मिलेगा, लेट से यहाँ पे नेक्स्ट मोमेंट पे लाइक शायद यहाँ पे हो, नेक्स्ट मोमेंट पे आपके पास सर्कल सेंटर यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, यहाँ पे हो।
सर हम पार्टिकल को फोर डायमेंशन में क्यों नहीं देखते? क्योंकि अगर हम देखें कि हम इन्फिनिटी से एक पार्टिकल को उठा के किसी इलेक्ट्रॉन या चार्ज के पास लेके आ रहे हैं तो हमें उसके लिए स्पेस भी दरकार है।
हम्म,
स्पेस के लिए हमारे पास जी एक्सिस हो गया, एक्स वाई और प्लेनर एक्सिस हो गई।
हाँ,
जब हम उसको मूव करेंगे इन्फिनिटी से एक पार्टिकल की तरफ तो जाहिर सी बात है टाइम तो सर लगेगा। अगर एक चीज स्पीड ऑफ लाइट से भी मूव कर रही है तो टाइम बिल्कुल स्टक तो नहीं हो जाता, वो कुछ ना कुछ मूव करता रहता है।
हम्म, हाँ वो मूव करता है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास जो वो टाइम है ऑलरेडी सपोज किया गया है कि वो एब्सोल्यूट थिंग है और एक यूनिवर्सल क्लॉक है और जो, अ, सारे फ्रेम में सेम है। और, और बात जो इसमें, इसमें जो हमारे पास इलेक्ट्रोस्टैटिक में है, इलेक्ट्रो, ये अभी तक जिस चीज़ को हमने नहीं डील किया, और मैंने आपको स्टार्टिंग में ये चीज़ बताई थी कि ना सिर्फ जो अगर आपके पास कि एक पॉइंट पे अगर आप जानना चाहते हैं कि अगर मैं चार्ज रखूं, टेस्ट चार्ज रखूं तो इसके ऊपर फोर्स क्या होगी, तो वो कई चीज़ों पे डिपेंडेंट है कि वो जिस सोर्स चार्ज की वजह से आप ये चीज़ें कैलकुलेट कर रहे हो, फोर्स देख रहे हो उस टेस्ट चार्ज पे, वो कि उनका डिस्टेंस क्या है, क्या है, ठीक है, उस टेस्ट चार्ज से। दूसरा उनकी वेलोसिटी क्या है टेस्ट चार्ज के करीब जो उनकी मूवमेंट की है, और या वो एक्सेलरेट तो नहीं करे, एक्सेलरेशन है तो फिर भी फोर्स चेंज होगी। और तीसरी चौथी चीज़ मैंने आपको शायद करवाई थी, आपको याद हो, कि वो, अ, कितनी देर पहले ये जो वेलोसिटी चेंज हुई है उसकी, कितनी देर पहले उसके कोऑर्डिनेट्स क्या थे, ये इतने टाइम पहले उसके कोऑर्डिनेट्स क्या थे, इतने टाइम पहले उसकी वेलोसिटी क्या थी, इतने टाइम पहले उसका एक्सेलरेशन क्या था। तो ये रिलेटिविटी वो डील करेगी इसको। ये हमारा 12वां चैप्टर है, सबसे आखिर में हम डील करेंगे ये। जब हम इसको जो कोऑर्डिनेट, जो टाइम को भी इक्वल फुटिंग पे लेंगे, इसको भी बिल्कुल एक कोऑर्डिनेट समझेंगे, जैसे कि हमारे पास एक्स वाई जी है, तो तब वो फोर डायमेंशन मोशन होगी, फोर्थ डायमेंशन आपके पास वेक्टर आएंगे।
राइट।
सही सर।
ठीक है।
अरे हमने Magnetostatics शुरू कर लिया।
हाँ मैंने टू स्टडी कर लिया।
ठीक।
तो अगर आपके पास अग, अगर आपको वो इलेक्ट्रोस्टैटिक का स्केच लो ना उसका, जैसे कि आपने पहले पहले तो डील किया था उसमें सर्टन चार्ज की वजह से इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक फील्ड आपके पास क्या है, फिर आपने देखा उसको कैलकुलेट करने में आसानी कैसे होगी, कैसे आप उसे कैलकुलेट कर सकते हो, तो उसके लिए गॉस लॉ ने हमें हेल्प आउट की। फिर आसानी की तरफ एक और हमें चीज़ लेके आए, वो पोटेंशियल था कि अगर आपको पोटेंशियल स्केलर फंक्शन है वो डील कर लो, उसका ग्रेडियंट ले लो तो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड कर लेंगे। तो सारा आप उसको अगर रिव्यू करो ना बिल्कुल, तो उसके बाद आप आगे डायलेक्टिक्स में कि मैग्नेटिक फील्ड जो इलेक्ट्रिक फील्ड है डायलेक्टिक्स में क्या होगी एग्जैक्टली, काफ़ी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें आपको वन टू वन मिलेंगी। इसमें बिल्कुल यही होगा, पहले हमने फोर्स डिफाइन कर ली, अब हम देखेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड कैसे फाइंड करनी है। मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करने के आसान तरीके क्या हैं, वो आपको एक बायो सावर्ट लॉ ले आ जाएगा, लेकिन आपको आसान तरीका प्रोवाइड करेगा एम्पेयर्स लॉ अगर सिमेट्री एग्जिस्ट करती है। और फिर उसके बाद हम जाएंगे, वो उधर था हमारे पास मल्टीपोल था, इधर हमारे पास भी मल्टीपोल आएगा, इधर उधर हमारे पास पोटेंशियल था, इधर हमारे पास वेक्टर पोटेंशियल आएगा, उधर हमारे पास डायइलेक्ट्रिक से इधर हमारे पास मैग्नेटिक मटेरियल्स आएंगे। तो ये, ये अगर आप एक चीज़ को देख लें तो आप उसमें वन टू वन कॉरेस्पॉन्डेंस कई चीज़ें आपको सिमिलर मिल जाएंगी।